भिलाई के ग्लोब चोक में दो दिन पूरो फाइरिंग करने वाले आरोपी के घर पर शुकरवार को बुल्डोजर कारवाई की गई आरोपी ने सिक्टर छे के सड़क 31 के बिल्डिंग में अवैत कबजा कर घर बनाय हुआ था जिस पर BSP के इन्सोर्समेंट विभाग की अधिकारी और तोडू दस्ता ने भारी पुलिस बल के साथ पहुँच कर बुल्डोजर कारवाई की ये बुल्डोजर कारवाई BSP तोडू दस्ते की अब तक की सबसे बड़ी कारवाई है बतादे के भिलाई के टाउंशिप गलोब चौक में मंगलवार बुधवार की दर्म्यानी रात नशे में धुत आरोपी अमिज जोश ने एक विवाद के बीच तीन राउंड फाइरिंग कर दी थी इस घटना में दो लोगों को गोली लगी और दोनों की हालत गंभीर बनी हुई है दोनों का रायपूर की अस्पताल में इलाज चल रहा है दोनों घायलों में से एक सुनी लियादाव जियो कंपनी का करमचारी है और दूसरा आदिति सिंग उडान अधकादमी में पीच सी की तैयारी कर रहा है बदमास अमिज जोष की खिलाब दुर्ग पुलीस के पास 49 मामले भी दर्ज है पुलीस ने कलेक्टर को बतलीक कर अमिज जोष को जिला बदर करने की मांकी है कि देखे बीस पी इंफॉर्समेंट की टीम का आज विसे सभियान के तहते हैं जो अतिकरमन है बहुत सारे जगों में सक्टर 6 में भी है उसको तोड़ा जा रहा है और उनको किसी प्रकार का कोई अव्यवस्था या किसी दिनलता हो उसके लिए पुलिस फोर्स यहां पर उनकी सहता के लिए मौजूद है हम दो उसे क्लिए रहता था किराय से लोगों को चड़ाया हुआ था और अन्य लोगों के साथ साथ जो अमिद जो से सक्टर 6 को त्वाली थाने गुंदा वदमास है उसका भी यहां पर मकान है बड़े पाहिन पर उसके दोरा बीस पी के साथ के वह पर ऐतिकरमण कर और एक आलिशान भावन का निमाद कराया गया है तो अन्य अतिकरमण के साथ साथ उसको भी बैस पीस इन्फॉर्समेंट एजंसी की जो प्रक्रिया है ह उसमें अमीद जो यहां के गुंड़ा बदमास है उसका वेतिकरमन उसको भी तोड़ा जा रहा है